नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News, आपके साथ मैं हूं नम्रता बुंदेला। MP News के खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। तो देखने में आ रहा था कि विधानसभा चुनाव जीतने के बाद कमलनाथ सरकार या यूं कहें कि मध्य प्रदेश की सरकार तरह तरह से अपने चुनावी वादों को पूरा करने में लगातार लगी हुई थी। अब अब लोकसभा चुनाव बेहद नजदीक है, तो इसके साथ ही वो पूरी तैयारी में जुटी हुई है जोर शोर से और अपने सारे तमाम तरह के चुनावी वादों को वो पूरा करने में जुटी हुई है। और अब एक और चुनावी वादों से अलग हटकर कमलनाथ सरकार ने एक और कदम उठाया है और ये कदम है आबकारी नीति में बदलाव। हमारे संवाददाता युवराज इस वक्त हमसे जुड़े हुए हैं। युवराज, बताइए कि किस तरह से कमलनाथ सरकार तरह तरह के कदम उठा रही है और अब आबकारी नीति में बदलाव का ये कदम कमलनाथ सरकार ने उठाया, तो क्या कुछ कारण इसके पीछे निकल कर आ रहे हैं, किस तरह का यह बदलाव किया गया है?
जी हाँ नम्रता, मैं आपको जानकारी के लिए बताना चाहता हूँ कि कमलनाथ सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। जी हाँ, कमलनाथ सरकार के फैसले लेने के बाद कहीं ना कहीं प्रदेश में हाहाकार मच गया है। कमलनाथ सरकार के द्वारा यह फैसला लिया गया है कि अब देशी शराब दुकानों पर विदेशी मदिरा भी परोसी जाएगी, जिसके चलते कहीं ना कहीं प्रदेश में शराबखोरी काफ़ी हद तक बढ़ जाएगी। कहीं ना कहीं मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस फैसले लेने के बाद निश्चित तौर पर जो दुकानें नहीं बढ़ाई जा रही थी उससे दुगना ज़्यादा की खपत होगी शराब में पूरे प्रदेश में। वहीं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहता हूं कि इस फैसले को कमलनाथ सरकार ने हरी झंडी दे दी है, परंतु अब ये जो फैसला है ये चुनाव आयोग के पास भेजा गया है और यदि चुनाव आयोग इसको पास कर देता है तो निश्चित तौर पर प्रदेश में अब देशी शराब की दुकानों पर विदेशी मदिरा परोसी जाएगी। मैं आपको आंकड़े के अनुसार बताना चाहता हूं कि पूरे प्रदेश में तकरीबन बत्तीस सौ दुकानें हैं देशी की और विदेशी की। तकरीबन बाईस सौ दुकान देशी शराब की है और वहीं एक हज़ार दुकानें विदेशी शराब की है। तो यदि बाईस सौ देशी दुकानों पर विदेशी शराब मिलेगी तो निश्चित तौर पे विदेशी दुकानों में इजाफा हो जाएगा, तो तकरीबन दो गुना खपत ज़्यादा बढ़ेगी शराब की। वहीं कमलनाथ सरकार ने ये जो फैसला लिया है ये राजस्व में बढ़ोतरी को देखते हुए लिया गया है। कमलनाथ सरकार का ये कहना है कि तकरीबन चौदह सौ पचास करोड़ रुपए अतिरिक्त राजस्व मिलेगा मध्य प्रदेश सरकार को। कहीं ना कहीं एक तरीके से देखा जाए तो मध्य प्रदेश सरकार में जो खजाना है वो पूर्ण रूप से अब खाली हो चुका है और इस खजाने की भरपाई के लिए कमलनाथ सरकार ने फैसला लिया है। बहरहाल अब ये देखना दिलचस्प होगा कि चुनाव आयोग इस पर क्या फैसला लेता है। यदि चुनाव आयोग फैसला ले लेगा तो निश्चित तौर पर समाज में शराबखोरी ज़्यादा बढ़ जाएगी और मध्य प्रदेश में तकरीबन और ज़्यादा दुकानें बढ़ जाएगी, क्योंकि अब देशी दुकानों पर भी विदेशी मदिरा मिलने लगेगी।
जी बिल्कुल, तो एक और बड़ा कदम कमलनाथ सरकार के द्वारा उठाया गया है। मध्य प्रदेश में आबकारी नीति में बदलाव किया गया है। देशी शराब की दुकानों पर अब विदेशी शराब भी मिलेगी, लेकिन जैसा कि युवराज ने बताया कि इससे नशाखोरी भी प्रदेश में बढ़ जाएगी। जाहिर सी बात है कि अगर ज्यादा शराब मिलेगी तो ज्यादा नशाखोरी भी बढ़ जाएगी। लेकिन युवराज, एक सवाल और यहाँ पर सामने आता है, क्योंकि तरह तरह का विरोध अब शराब को देखने को मिलेगा, लेकिन अगर सबसे पहले हम बात करें तो पूर्व मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan की तरफ से यह विरोध देखा गया है। कमलनाथ सरकार का उन्होंने विरोध किया है और वहीं उन्होंने कमलनाथ सरकार पर समझौते का भी आरोप लगाया है। तो किस तरह का ये विरोध रहा और किस तरह का ये आरोप रहा समझौते को लेकर?
पूर्व मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan से जब मीडिया ने पूछा तो Shivraj Singh Chouhan का साफ तौर पर कहना था कि इस तरीके का ऑप्शन उनके पास भी भेजा गया था आबकारी विभाग के द्वारा। इस तरीके का आबकारी नीति का बदलाव के लिए उसके पास उनके पास भी आई थी मंजूरी के लिए, परंतु Shivraj Singh Chouhan ने सिरे से खारिज कर दिया था इस तरीके का फैसले को। वहीं Shivraj Singh Chouhan का यह कहना था कि उन्होंने अपने शासनकाल में शराब की दुकानों को घटाया था, ना कि बढ़ाया था, परंतु कमलनाथ सरकार ने ये जो फैसला लिया है निश्चित तौर पर पूरे प्रदेश में शराबखोरी चरम सीमा पर पहुंच जाएगी और कहीं ना कहीं क्राइम रेट्स में भी इजाफा होगा। वहीं Shivraj Singh Chouhan का साफ तौर पर यह आरोप है कमलनाथ सरकार पर कि आखिर क्यों आचार संहिता के तक ही रुकी कमलनाथ सरकार, क्या किसी समझौते के लिए रुकी हुई थी कमलनाथ सरकार, जिससे साफ तौर पर पता चलता है कि Shivraj Singh Chouhan ने समझौते का आरोप लगाया है कमलनाथ सरकार पर। वहीं Shivraj Singh Chouhan का यह कहना है कि राजस्व की बढ़ोतरी के लिए और भी दूसरे तरीके होते हैं, सिर्फ और सिर्फ शराब की दुकानों की ज़्यादा बढ़ोतरी करने से ही राजस्व में इजाफा नहीं होता है। वहीं Shivraj Singh Chouhan का ये भी कहना है कि ऐसे कई राज्य हैं जैसे कि गुजरात है जहां पर कि शराब पूर्ण तरीके से बैन है, परंतु उसके बावजूद भी गुजरात विकसित राज्यों में से आता है। तो निश्चित तौर पर कमलनाथ सरकार के इस फैसले का Shivraj Singh Chouhan ने घोर विरोध किया है। वहीं जनसंपर्क मंत्री पीसी शर्मा का ये कहना है कि कमलनाथ सरकार ने किसी प्रकार से दुकान में बढ़ोतरी नहीं की है, परंतु एक छोटा सा बच्चा भी ये जानता है कि यदि देशी दुकानों पर विदेशी शराब भी परोसी जाएगी तो निश्चित तौर पे दो गुना ज़्यादा खपत होने लगेगी पूरे प्रदेश में शराब की। तो निश्चित तौर पे पूरे प्रदेश में हाहाकार मचा हुआ है। जो समाज के बुद्धिजीवी लोग हैं उनका ये कहना है कि इस तरीके का फैसला नहीं लेना चाहिए कमलनाथ सरकार को।
जी बिल्कुल नहीं लेना चाहिए इस तरह का फैसला, क्योंकि इस फैसले से प्रदेश में नशाखोरी ज्यादा बढ़ जाएगी और कहा जाए कि अपराध भी ज्यादा बढ़ने की संभावना नजर आएगी। तो जाहिर सी बात है कि इसका विरोध होना भी लाजमी ही है। क्या राजस्व का, का भार कम करने के लिए सिर्फ एक ही यही रास्ता बचा था कमलनाथ सरकार के आगे? ये भी एक सवाल यहाँ पर सामने आता है, क्योंकि कई रास्ते हैं जिससे प्रदेश का राजस्व का भार कम किया जा सके। फिर इसी तरह का फैसला लेकर राजस्व का भार कम करने की नीति को क्यों अपनाया है कमलनाथ सरकार ने और किस तरह का विरोध इस पर सामने आता है, ये भी देखने वाली बात होगी। ताजा तरीन खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए MP News. नमस्कार।